नमस्ते दोस्तों। दोस्तों, जब भी आप कोई नया कार्य करें और उस कार्य की अगर लोग प्रशंसा करें तो आपको बड़ा अच्छा लगेगा। एक ऐसा ही वाक्य आज मेरे साथ हुआ। कुछ किसान भाई आसपास के क्षेत्र से मेरे घर पे आए मुझे धन्यवाद कहने के लिए, तो मुझे बड़ा ही गर्व फील हुआ और मुझे लगा कि इन किसान भाइयों से आप लोगों को भी मिलवाना चाहिए ताकि आप लोग भी पशुपालन व्यवसाय में लाखों रुपए कमा सकें। दोस्तों देखिए, आज हमारे बच्चे अगर उनको सरकारी जॉब नहीं मिल पाती तो वो कंपनियों में नौकरी करने चले जाते हैं और वहाँ 10 से पंद्रह हज़ार रुपये उनको मिलते हैं और 10-15 हज़ार रुपये में हमारे बच्चों से कंपनियाँ इतना काम लेती है कि हमारे बच्चे स्ट्रेस में आ जाते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको बार-बार एक ही बात समझाने की कोशिश करता हूं कि आप अपने जो पारंपरिक आपका जो बिजनेस है उसको आगे बढ़ाएं। और किसान का पारंपरिक बिजनेस है पशुपालन व्यवसाय। अगर आप पशुपालन व्यवसाय अच्छे तरीके से करेंगे, पूरी मैनेजमेंट से करेंगे, तो आप पशुपालन व्यवसाय में लाखों रुपए कमा सकते हैं। आज का युवा चाहता है कि उसकी लाइफस्टाइल काफ़ी हाई प्रोफाइल हो, लेकिन वो मेहनत नहीं करना चाहता। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर आप हाई प्रोफाइल लाइफस्टाइल जीना चाहते हैं तो पशुपालन व्यवसाय कीजिए। पशुपालन व्यवसाय में आप लाखों कमा सकते हैं। तो आइए मैं आपको कुछ ऐसे किसानों से मिलवाता हूं जो पशुपालन व्यवसाय में लाखों कमाते हैं। तो श्रीमान जी, सबसे पहले तो आप अपना इंट्रोडक्शन दीजिए।
नमस्कार जी सभी को। सर मैं संजय मेरा नाम है, गांव गवालसन, तहसील व जिला झज्जर, हरियाणा।
जिला हरियाणा से झज्जर जिला से श्रीमान है। तो श्रीमान, आप हमारे किसान भाइयों को क्या बताना चाहेंगे कि आपके साथ क्या अद्भुत हुआ कि आपने पशुपालन व्यवसाय में आपको लगा कि इसमें स्कोप है, आप इसमें लाखों रुपए कमा सकते हैं?
सर मैंने एक भैंस अपने गांव से खरीदी थी और एक लाख पैंतीस हज़ार की इन भाइयों से खरीदी थी जी गांव से।
ठीक है, कितने रुपए में खरीदी थी? श्रीमान, जो आप बराबर में एक और श्रीमान को देख रहे हैं, उनसे इन्होंने एक पशु खरीदा एक लाख पैंतीस हजार रुपए में। उसके बाद क्या हुआ?
फिर अगले ब्यांत में जी मैंने आपकी वीडियो देखी, वीडियो पे udder का वो देखा जी मैंने पूरा।
ठीक है, ठीक है,
फिर मैंने दादरी प्रमोद सेठ से तीन पैकेट udder लिए जी।
ठीक है, ठीक है, ठीक है,
फिर मैंने वो खिलाए जी, जिसमें दो खिलाने के बाद वो दस दिन पहले ब्याह गई।
ठीक है,
दस दिन पहले ब्याने के बाद भी इतनी levti थी जी जितनी पूरी ब्यांत पे बनाया करती।
ठीक है, ठीक है। फिर आपने उस भैंस का क्या किया?
फिर मैंने उस भैंस को जी दस दिन की, जिस टाइम उसका पूरा टाइम होया, दस दिन पहले ब्याह गई थी और दस दिन की ब्याई थी, उस दिन बीस किलो से ऊपर दूध था जी।
ठीक है,
उस दिन मैंने उस भैंस को बेच दिया जी तीन लाख चालीस हजार रुपये की।
ठीक है, किसको बेचा?
राम फल है रागनी कलाकार जी अटेली के पास।
आपके पास कोई प्रूफ है इस बात का?
वीडियो बना रखी है जी जीतू ने, वीडियो पहले बनाई थी जी, बेची बाद में है।
अच्छा अच्छा अच्छा। दोस्तों,
और गांव के बीच में गांव के ने, गांव के लोगों ने रुपये गिने थे जी उसके।
अच्छा, मतलब आप हंड्रेड परसेंट इस बात का आपके पास प्रूफ है।
बीस आदमी थे वहां कम से कम।
दोस्तों, श्रीमान ने एक भैंस खरीदी एक लाख चालीस हजार रुपए में अपने पड़ो सॉरी एक लाख पैंतीस हजार में अपने पड़ोसी से।
पैंतीस। एक पैंतीस।
और उसके बाद इन्होंने यूट्यूब पे हमारा एक वीडियो देखा। उस वीडियो में मैंने आपको पंचरत्न के बारे में बताया था, उन पांच औषधियों के बारे में बताया था जिनको खिलाने से हमारे पशुओं के अडर का जो साइज है वो काफ़ी विकसित हो जाता है। और जब आपके पशु का अडर का साइज विकसित हो जाएगा तो स्वाभाविक है कि दूध का उत्पादन भी अच्छा होगा। तो वो फार्मूला इन्होंने उपयोग किया। वो फार्मूला एक पशु के ऊपर तीन किलो उपयोग करते हैं। इन्होंने मेरे से संपर्क ना करके मेरे प्रोडक्ट दादरी में, दादरी में प्रमोद है, एक लाला जी है, उनको हम हमारे प्रोडक्ट भेजते हैं।
दादरी से
तो दादरी इनको नज़दीक पड़ता है, वहाँ से ये थन वो अडरप, वहाँ से ये अडरप का पाउडर लेके आए और अपने पशु को खिलाना शुरू किया।
अडरप
और वो पशु जब उसका डिलीवरी समय आना था उससे दस दिन पहले ही उसकी डिलीवरी हो गई। लेकिन दस दिन पहले डिलीवरी होने से भी उस पशु को कोई फर्क नहीं पड़ा। उसका अडर का साइज इतना ज़बरदस्त विकसित हुआ, उसका दूध इतना अच्छा माना कि इन्होंने वो पशु तीन लाख चालीस हजार रुपए की सेल की। अटेली के पास,
राम
रामफल रागनी कलाकार है जी, मशहूर आदमी,
अटेली के पास हमारे यहाँ पे एक अटेली गांव है, अटेली के पास रामफल कलाकार है, कोई रागनी वागनी गाता है उसका।
रागनी कलाकार।
जब इनकी वो भैंस ब्याई उस समय उसको बीस किलो से प्लस दूध था। उसके बाद इन्होंने तीन लाख चालीस हजार रुपये में वो सेल कर दी। और सेल करने के बाद इन्होंने उसका वीडियो भी बनवाया। जीतू जी ने जाके इनके घर पे उसका वीडियो बनाया। उस भैंस का कितना ज़बरदस्त ऑर्डर था। तो आपके अनुमान से उस भैंस ने जब वो अपने पीक पे गई होगी तो कितना दूध बनाया होगा?
छब्बीस किलो दूध जी दिया, दिया जी।
तो उस भैंस ने छब्बीस किलो दूध दिया। तो ये ताकत है जड़ी बूटियों की। तो आज श्रीमान इनके पास इनके दोस्त हैं, मित्र हैं, उनकी एक गिर गाय ब्याने वाली है एक महीने के बाद। तो इन्होंने अपने मित्र को समझाया कि चलिए वहाँ कनीना चलते हैं और पंसारी जी से वो जड़ी बूटियाँ लेके आएंगे। और इनके दिमाग में भी थोड़ा डाउट था कि कहीं वो जड़ी बूटियाँ जो मैं बताता हूँ वो कुछ और हो और मैं आपको देता कुछ और हूँ। तो इस जड़ी बूटियों का उपयोग करने से पहले आप अपने पशुओं के अडर के साइज के लिए क्या करते थे?
वो एक आया करती जी, एक ढाई सौ ग्राम की शीशी, वो रोटी चोपड़ के दिया,
रोटी चोपड़ के दे यार बस।
उसके कैसे रिजल्ट मिले?
कोई रिजल्ट नहीं था जी उसका।
तो हमारी जड़ी बूटियों से आप काफ़ी खुश हैं।
levti बढ़ाने में उसका कोई रिजल्ट नहीं था, इसमें बहुत बढ़िया रिजल्ट है जी इसका ड्रप।
उसके बाद आज जब ये मेरे पास पहुंचे तो स्वाभाविक आज जब ये मेरे पास पहुंचे तो मेरी फैक्ट्री में भी जो आपका पंचरत्न फार्मूला है उसी की पिसाई होने लग रही थी, मतलब कि वही तैयार होने लग रहा था, मौके पे ही आ गए। तो आज आप यहाँ मौके पे आए हैं तो आप सभी किसान भाइयों को बताइए, मैं किसान भाइयों को बार-बार एक ही बात बोलता हूँ कि जड़ी बूटियों की क्वालिटी आप अच्छे से देख के लें। तो आपने ये पांच औषधियाँ देखी हैं, आप सभी किसान भाइयों को इन पांचों औषधियों के नाम बताएं पहले तो, ताकि किसान भाइयों को
देख लीजिए।
सभी किसान भाइयों नमस्कार।
पता लगे।
आज हम आए तो ये पिसाई होने लग रही थी यहाँ मिल में, तो हमने देखा जी सारी चीज़ प्योर है, बढ़िया वाली क्वालिटी है।
आंवला
ये ये सतावर है जी, पीले रंग की है।
और इनके नाम बताओ आप अलग अलग। पीले रंग की है जो मैं बोलता हूं, उसके बाद ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है,
ये आंवला है जी सूखा हुआ, ये अश्वगंधा है जी, बढ़िया क्वालिटी की है। ये सौंफ है जी, और ये मलेटी है जी।
मुलेठी
वही पांच औषधियां हैं जो मैंने आपको वीडियो में बताया था, किसी तरह की कोई चीटिंग नहीं है।
वही पांच वही देख के कोई चीज नहीं,
अच्छा, किसान भाइयों को ये और बताइए कि इन जड़ी बूटियों की क्वालिटी आपको कैसे लगी।
बहुत अच्छी क्वालिटी है जी,
देखिए हंड्रेड परसेंट बात वही बताइए जो सत्य हो,
टॉप क्वालिटी है जी। ये ये जो बहुत अच्छी वाली क्वालिटी है
कति प्योर है,
किसी भी तरह की कोई संख्या नहीं है।
जी, बहुत अच्छी क्वालिटी है जी।
कोई संख्या नहीं,
तो दोस्तों, अगर आप भी अपने पशुओं से लाखों रुपए कमाना चाहते हैं, आप भी चाहते हैं कि आपके पशुओं के udder का, levti का विकास हो, तो आप ये पांच औषधियां आपके आसपास किसी भी पंसारी की दुकान से लेके आइए। बस आपको ध्यान ये रखना है कि जड़ी बूटियां बिल्कुल असली हों, अच्छी
प्योर चीज हो,
बहुत अच्छी।
क्वालिटी की हों। फिर देखना आपके पशु का udder का साइज, udder का विकास कैसे होता है, दूध का विकास कैसे होता है। अगर आपको ये पांच औषधियां ना मिले तो फिर आप हमारा फार्मूला पंचरत्न जो श्रीमान ने दादरी से लेके उपयोग किया था उसका आप उपयोग करके देखना, आपको काफी सराहनीय रिजल्ट मिलेंगे। तो पंचरत्न आपने कितने रुपए का लिया था वो और बता दीजिए।
सात सौ रुपया लिया था,
सात सौ रुपये का तीन पैकेट लिए थे, मतलब इक्कीस सौ रुपये।
इक्कीस सौ रुपये का।
सात सौ रुपये का एक पैकेट है, लगभग दो हजार इक्कीस सौ रुपये आपके खर्च होंगे। लेकिन दो हजार इक्कीस सौ रुपये खर्च करने के बाद आप मान के चलिए कि पिछले ब्यात से इस ब्यात में आपके पशु का बीस से पच्चीस परसेंट दूध ज़्यादा होगा और levti का साइज तो आपको समझ में नहीं आएगा।
बिल्कुल
और हमारे हरियाणा में क्या पूरे भारतवर्ष में पशु की जब भी हम ले या बेची करते हैं, खरीदते हैं या बेचते हैं, तो सबसे पहले हमारा ध्यान उसके udder पे जाता है। अगर आपके पशु का udder का साइज विकसित होगा तो आपको पशु की अच्छी कीमत मिलेगी।
बिल्कुल
तो आप अपने पशुपालन व्यवसाय को आगे बढ़ाएं, इन जड़ी बूटियों का साथ लेके आप अपने पशुओं की कीमत बढ़ाएं। और एक और सबसे अच्छी बात दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, तो भाई साहब आप ये एक और बात बताइए, ये जड़ी बूटियां पैदा कौन करेगा?
किसान करेगा जी,
किसान करेगा जी।
किसान करेगा ना।
बिल्कुल।
सबसे अच्छी बात क्या है दोस्तों, अगर हम इन जड़ी बूटियों से अपने पशुओं का इलाज करेंगे तो ये जड़ी बूटी ना तो किसी फैक्ट्री में तैयार होनी, ना किसी लैब प्रयोगशाला में तैयार होनी, ये जड़ी बूटियां तैयार होंगी किसान के खेत में।
खेत में
और किसान के खेत में जब ये जड़ी बूटियां तैयार होगी तो स्वाभाविक है किसान की आमदनी बढ़ेगी। किसान की आमदनी बढ़ाने के दोनों तरीके आपके पास हैं। अपने पशुओं को अच्छी क्वालिटी की जड़ी बूटियां खिलाएं, उनसे भी मुनाफा कमाएं और इन जड़ी बूटियों की खेती करके आप लाखों कमा सकते हैं।
खेती भी करें।
आज मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा, ये है अश्वगंधा। देखिए इसके बारे में आप गूगल पे सर्च करके देखना, ये है अश्वगंधा, आंवला, सितावर, इनकी खेती करना बहुत ही आसान कार्य है। गूगल पे इसके बारे में बहुत डिटेल है, आप गूगल पे जाएं, वहां इनकी खेती करने के बारे में सीखिए और इनकी खेती भी कीजिए। इनकी खेती करने से आप लाखों कमा सकते हैं। वीडियो आपको अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी किसान भाई अपने पशुओं के अडर के साइज का विकास करने के लिए इन जड़ी बूटियों का प्रयोग करें। धन्यवाद।
नमस्कार।